दोस्तों, अगर आप लोग किसी ज़मीन के मालिक हो या फिर कोई नई ज़मीन खरीदना चाहते हो तो आप लोगों को khata number और khasra number के बारे में ज़रूर पता होगा, लेकिन जिन लोगों को इसके बारे में पता नहीं है वो आज के इस वीडियो में समझ जाएंगे। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा और अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि नए वीडियो की अपडेट आप तक पहुँच सके। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है एजाज और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि ज़मीन का खाता और khasra number kya hota hai. लेकिन इससे पहले आप लोग मुझे नीचे comment करके इतना जरूर बताइए कि आप लोग कौन से राज्य में रहते हो। तो दोस्तों, सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि khata number kya hota hai. तो जब भी कोई व्यक्ति जमीन खरीदने जाता है तब उसे उस जमीन का khata number और khasra number पता लगा लेना चाहिए, नहीं तो उसके साथ फ्रॉड होने के चांसेस काफ़ी बढ़ जाते हैं। आपने ज़्यादातर किस्सों में सुना होगा कि कोई व्यक्ति जमीन लेने गया था लेकिन उसके साथ फ्रॉड हो गया। तो ऐसा फ्रॉड कहीं आपके साथ भी ना हो जाए अगर आप कोई ज़मीन खरीदने जा रहे हो, इसीलिए ज़मीन का khata number और khasra number पहले जान लीजिए ताकि वो उस ज़मीन से जुड़ी सारी जानकारी निकाल सके। जिस तरह से बैंक में हमारा एक बैंक अकाउंट नंबर होता है, ठीक उसी प्रकार से ही किसी भी जमीन के लिए भी लोगों का अकाउंट नंबर होता है, जिसे हिंदी भाषा में khatauni या फिर खाता नंबर भी कहते हैं। khata number से ये पता लगाया जा सकता है कि उस व्यक्ति के पास कितनी जमीन है। तो अगर आप किसी सामने वाले व्यक्ति की किसी जमीन को खरीदना चाहते हैं तो उस व्यक्ति का khata number आपके पास है तो आप ऑनलाइन सर्च करके डिटेल निकाल सकते हैं कि वाकई में वो जमीन उसके नाम पर है या नहीं। तो आपके फ्रॉड, आपके साथ फ्रॉड होने के चांसेस काफ़ी कम हो जाते हैं और आप सही से ज़मीन ले सकते हो। तो khata number kya hota hai ये तो आप लोगों को पता चल गया। और अब जानते हैं कि khasra number kya hota hai. khasra number को सर्वे नंबर भी बोला जाता है। दोस्तों, khata number और khasra number दोनों अलग-अलग चीज होती है। जहां khata number से हमें ये पता लगता है कि इस जमीन का मालिक कौन है, तो वहीं khasra number से हमें ये पता किया जा सकता है कि इस जमीन का क्षेत्रफल कितना है, मतलब ये जमीन कितनी है इस सर्वे नंबर या फिर इस khasra number के आधार पर। आज के टाइम पे आप ऑनलाइन भी ये सब चेक कर सकते हो। तो ऑनलाइन अगर आप किसी का भी khata number या khasra number चेक करना चाहते हो तो आपको उसके लिए गूगल में जाना पड़ेगा और गूगल पे जाके अपने राज्य और उसके बाद भूलेख लिख के सर्च करना पड़ेगा। तो आपका जो भी राज्य होगा साथ में आप भूलेख लिख के गूगल पे सर्च करेंगे तो आपके सामने टॉप में वेबसाइट आ जाएगी। वहां पर आपको अपना राज्य, अपना जिला, अपना तालुका और अपना शहर चुन लेना है। उसके बाद आप अपने khata number को चुन लीजिए। जो khasra number आप चेक करना चाहते हैं वो खाता या khasra number चुन के आप उस ज़मीन की डिटेल निकाल सकते हैं कि वो ज़मीन किसके नाम पे है और उस पे कौन रजिस्टर है और कितने क्षेत्रफल में वो ज़मीन है। ये सारी जानकारी आप ऑनलाइन चेक कर सकते हैं। अगर आप लोगों को नहीं पता ये कैसे करना है तो इसके ऊपर मैंने एक और वीडियो बना रखा है जिसका लिंक मैं आपको ऊपर आई बटन पे दे दूंगा, जहां से आप देख के पता लगा सकते हैं कि ज़मीन किसके नाम पे है, वो कैसे पता करे। तो आप उस वीडियो को भी जरूर देखिएगा अगर आप पता लगाना चाहते हो कि khata number और khasra number के आधार पर हम कैसे चेक करेंगे कि कौन सी जमीन किसके नाम है।
तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा और व्हाट्सएप ग्रुप में और भी अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर जरूर कीजिएगा। और ऐसे ही इन्फॉर्मेशनल वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि जब भी कोई नया वीडियो मैं अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। और इस वीडियो से संबंधित किसी भी तरह का प्रश्न पूछने के लिए नीचे comment करें। दोस्तों अगर आप लोग चाहते हो कि आपके किसी टॉपिक के ऊपर भी मैं कोई वीडियो बनाऊं तो वो टॉपिक आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो।